Sawaimadhopur विधानसभा क्षेत्र के अंदर kirodi lal meena भारतीय जनता पार्टी से चुनाव लड़ रहे हैं, तो उनके सामने कांग्रेस ने danish abrar को मैदान में उतारा है। लेकिन क्या danish abrar अपनी सीट निकालने में कामयाब होंगे? ये बात हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि kirodi lal meena एक दिग्गज नेता हैं और उनके सामने danish abrar जो कांग्रेस के प्रत्याशी हैं, उनका अपने क्षेत्र में लोग विरोध कर रहे हैं। लोगों का कहना है कि कांग्रेस सरकार थी, लेकिन danish abrar ने जो बजट में घोषणाएं कराई थी हमारे सवाईमाधोपुर क्षेत्र के लिए, वो आज तक पूरी नहीं हुई। ये मांजरा तब सामने आया तब danish abrar अपने विधानसभा क्षेत्र में प्रचार प्रसार के दौरान जब जनसंपर्क पर गए तो लोगों ने danish abrar का विरोध किया। लोगों ने कहा कि danish abrar ने जो घोषणाएं सवाईमाधोपुर क्षेत्र के लिए की थी वो घोषणाएं सिर्फ घोषणाएं बनकर रह गई, विकास आज तक नहीं हुआ और विकास धरातल पर होना चाहिए। इसलिए लग रहा है कि कहीं ना कहीं danish abrar की मुश्किलें बढ़ती हुई नजर आ रही है। कुछ दिन पहले danish abrar के ऊपर हमला हुआ था, कुछ लोग कह रहे थे कि हमला स्वयं खुद ने ही करवाया था। जब kirodi lal meena ने भी कहा था, उनके ऊपर आरोप लगे थे कि kirodi lal meena ने यह हमला danish abrar के ऊपर करवाया है, लेकिन kirodi lal meena का कहना था कि यह हमला खुद danish abrar ने खुद के ऊपर करवाया है। तो क्या सवाईमाधोपुर विधानसभा क्षेत्र में भाजपा की जो जीत है वो सुनिश्चित होने वाली है? ये इसलिए लग रहा है क्योंकि कई जगह पर danish abrar का विरोध चल रहा है और जो राज्यसभा सांसद हैं kirodi lal meena, वो दिग्गज नेता हैं और उनकी उस क्षेत्र पे भी, सवाईमाधोपुर क्षेत्र पे भी kirodi lal meena की अच्छी पकड़ मानी जाती है और कहीं ना कहीं kirodi lal meena जो जनसंपर्क कर रहे हैं उसमें भी पॉजिटिव नतीजे उनके सामने आ रहे हैं। और लोगों का कहना है कि kirodi lal meena एक ऐसे नेता हैं, या कहें कि एकमात्र ऐसे नेता हैं बीजेपी के जो उम्र दराज होने के बाद भी, चाहे वो मुद्दा महिला अत्याचार का हो, चाहे वो वीरांगनाओं का मामला हो या फिर पेपर लीक का, हर जगह पर बीजेपी का उम्र दराज नेता सड़कों पर बैठ जाता है। kirodi lal meena धरातल पर संघर्ष करते नजर आते हैं और इसी के चलते जो राजस्थान के युवा हैं या जो बुजुर्ग हैं या जो महिलाएं हैं, उनमें kirodi lal meena को लेकर एक अलग ही तरीके का जो है वो प्यार है। kirodi lal meena को लोग चाहते हैं क्योंकि उनको पता है कि kirodi lal meena चाहे कोई भी मुद्दा हो, उनकी मांगों के लिए हमेशा सड़कों पर बैठ जाते हैं। तो इसी को लेकर kirodi lal meena अपने क्षेत्र में जहां भी जा रहे हैं जनसंपर्क के दौरान उनको पॉजिटिव नतीजे मिल रहे हैं। लेकिन danish abrar पहले अपने ऊपर हमला करवाया, ऐसा हम नहीं कह रहे, ऐसा danish abrar ने कहा है कि मेरे ऊपर हमला हुआ है, तो उसकी प्रतिक्रिया में जो kirodi lal meena हैं उन्होंने कहा है कि danish abrar ने यह हमला खुद ने करवाया है।
तो अब जब क्षेत्र के क्षेत्र में जनसंपर्क के दौरान जब danish abrar जा रहे हैं तो इस तरीके का उनको विरोध झेलना पड़ रहा है। तो कहीं ना कहीं ऐसा विरोध का खामियाजा या कहें कि कांग्रेस पार्टी को या फिर danish abrar को अपने विधानसभा क्षेत्र क्षेत्र में झेलना पड़ सकता है। और अगर ऐसा हुआ तो फिर kirodi lal meena की जीत तो सुनिश्चित हो जाएगी, क्योंकि kirodi lal meena का जैसे हमने बताया कि kirodi lal meena को बच्चा बच्चा जानता है। kirodi lal meena paper लीक में लगातार कांग्रेस सरकार पर प्रहार करते नजर आते हैं। उदयपुर में जो पेपर लीक हुआ, महिलाओं के अत्याचार पर वो सड़कों पर बैठ जाते हैं। और जो वीरांगनाओं का मामला तो पूरे राजस्थान ने देखा था, जिसमें भाजपा के नेता भी kirodi lal meena के साथ नहीं थे, लेकिन kirodi lal meena जो है निडर होके और सड़कों पर संघर्ष कर रहे थे और वो इस वीरांगनाओं के मामले में अंत में चोटिल भी हुए थे, लिहाजा उनको अपने इलाज के दौरान दिल्ली जाना पड़ा था। तो अब जो सवाईमाधोपुर सीट है उस पर danish abrar का अपने क्षेत्र में लोगों का आरोप है कि ये बजट में घोषणा करवाई, उसको पूरी नहीं कर पाए। ऐसे में इंतजार इस बात का रहेगा कि सवाईमाधोपुर की सीट पर इस बार किसका राज होगा, ये देखने वाली बात होगी। महेंद्र बांसरोटा, TV9 Jaipur.